नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम यह देखते हैं कि द हिंदू में पब्लिश आज के कौन से प्रमुख संपादकीय और आर्टिकल हैं जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं। आज हिंदू पेपर में दो संपादकीय का प्रकाशन किया गया है, जिसमें एक संपादकीय जिसका शीर्षक है ईस्टर्न डिस्क्वाइट, यह पश्चिम बंगाल की राजनीति से संबंधित है, इसलिए इस पर हम चर्चा नहीं करेंगे। जबकि दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है ग्रीन ओवर ब्राउन, यह संपादकीय पेरिस जलवायु समझौते के पांच वर्ष पूरे होने पर जो सम्मेलन का आयोजन किया गया उस पर आधारित है, तो इस संपादकीय पर हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा दो अन्य आलेख पर भी चर्चा करेंगे, जिसमें एक का शीर्षक है India needs to rethink its nutrition agenda और दूसरे का शीर्षक है tax policy in trying times. तो चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं संपादकीय से, जिसका शीर्षक है ग्रीन ओवर ब्राउन, और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण, पर्यावरण प्रभाव का आकलन से संबंधित है। हमें यह पता है कि पेरिस जलवायु समझौते की पांचवीं वर्षगांठ पर वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन को भारत के प्रधानमंत्री ने संबोधित किया। इस शिखर सम्मेलन की मेजबानी संयुक्त राष्ट्र संघ और यूनाइटेड किंगडम के द्वारा की गई। भारत के प्रधानमंत्री ने इस शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए यह बात कही कि भारत न केवल अपने पेरिस समझौते के लक्ष्य को पूरा करने के ट्रैक पर है, बल्कि अपेक्षाओं से पहले उन्हें पूरा करने की दिशा में आगे भी बढ़ रहा है। भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा भारत के जिस प्रदर्शन को रेखांकित किया गया वह मुख्य रूप से आधारित है, पहला, 2005 के स्तर से उत्सर्जन की तीव्रता में 21% की कमी से संबंधित आकलन और उन दो आधारों पर, जिसमें से एक है नवीकरणीय ऊर्जा और दूसरा है उच्च वनीकरण। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के इमिशन गैप रिपोर्ट 2020, जो कोविड महामारी से पूर्व की स्थिति पर आधारित है, के अनुसार भारत जी ट्वेंटी के उन नौ देशों में शामिल है जो पेरिस समझौते की शर्तों को पूरा करने वाले देशों में से एक है। हमें यह पता है कि जी ट्वेंटी ब्लॉक वैश्विक स्तर पर जो ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन किया जाता है उसके 78% के लिए उत्तरदायी है और जी ट्वेंटी के इन नौ देशों के द्वारा पेरिस समझौते की शर्तों को पूरा किया जाएगा। हालांकि यह आसान नहीं थी, लेकिन यह देखा गया कि कुछ देशों सहित यूरोपियन यूनियन के द्वारा पेरिस समझौते की शर्तों को पूरा करने के लिए जो प्रतिबद्धता दिखाई गई वह वाकई सराहनीय है। हमें यह पता है कि वैश्विक स्तर पर कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए लॉकडाउन की घोषणा की गई और इस लॉकडाउन की अवधि में संक्षिप्त रूप में ही सही वैश्विक स्तर पर ग्रीन हाउस गैस इमिशन में कमी आई। उसके अलावा इस अवधि ने विभिन्न देशों को अपने विकास संबंधी नीति और रणनीति की समीक्षा करने का भी समय दिया और इस अविश्वसनीय घटना ने विभिन्न देशों को अपनी आर्थिक क्रियाकलाप को पटरी पर लाने के लिए राजकोषीय प्रोत्साहन से संबंधित नीति की घोषणा करने के लिए भी प्रोत्साहित किया, जिसका अनुमान वैश्विक स्तर पर 12 ट्रिलियन डॉलर है। इसमें यह भी आशा है कि राजकोषीय प्रोत्साहन के अंतर्गत ग्रीन ग्रोथ पर भी ज्यादा जोर दिया जाएगा, परंतु भारत के समक्ष जो चुनौती है वह अपने आप में अनोखी है। वह इसलिए क्योंकि इस पैंडेमिक पुनर्वास की स्थिति में भारत को दो नीतियों के मध्य संतुलन स्थापित करना है। एक जीवाश्म ईंधन से संबंधित नीति और दूसरा ग्रीन तकनीक से संबंधित नीति। इसी वैश्विक सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री ने भारत में वनों के प्रसार पर भी प्रकाश डाला, जिसके अनुसार भारत वनों के प्रसार के मामले में पेरिस समझौते की शर्तों का पालन कर रहा है और अगर ऐसा हो रहा है तो 2030 तक 2.5 बिलियन से 3 बिलियन टन तक कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन की क्षमता भारत हासिल कर लेगा। और यह एक महत्वपूर्ण गोल है क्योंकि इसके द्वारा कई लाभों की प्राप्ति होगी, जैसे जैव विविधता की रक्षा होगी, यह जलवायु प्रणाली को प्रभावित करेगा, साथ ही साथ वनों पर निर्भर रहने वाले समुदायों को भी बेहतर संसाधन प्रस्तुत करेगा। परंतु इसमें अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। ऐसा इसलिए क्योंकि राज्यों के द्वारा वनीकरण से संबंधित जो डेटा केंद्र को प्रस्तुत किया जाता है, केंद्र ने खुद उस पर प्रश्न चिन्ह लगाए हैं। कहा तो यह जाता है कि राज्यों के द्वारा वनीकरण से संबंधित जो डेटा दिए गए हैं उसमें मात्र एक चौथाई ही शुद्धता है और अगर ऐसा है तो फिर पेरिस समझौते की शर्तों को सही समय पर पूरा करने में भारत सफल नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए यह आवश्यकता है कि केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कार्य करें, क्योंकि अगर सौर ऊर्जा के वर्तमान 36 गीगावाट क्षमता से बढ़कर 100 गीगावाट के लक्ष्य को प्राप्त करना है तो इसके लिए यह आवश्यक है कि इस लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर कार्य करें, क्योंकि रूफ टॉप सोलर इंस्टॉलेशन के लिए केंद्र को राज्य के मदद की आवश्यकता पड़ेगी, परंतु ऐसा लगता नहीं है कि राज्य इसके लिए गंभीर है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि लॉकडाउन के बाद जो अनलॉक की स्थिति आई है तो उसमें यह बात देखी जा रही है कि ट्रांसपोर्ट से संबंधित उत्सर्जन में वृद्धि हुई है, जिसका कारण यह है कि लोग परिवहन के लिए सार्वजनिक परिवहन साधनों की बजाय निजी साधनों के इस्तेमाल पर ज्यादा बल दे रहे हैं, जबकि राज्यों के लिए यह जरूरी था कि लोगों को वह सार्वजनिक परिवहन के प्रयोग करने के लिए, उसके उपयोग करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करें। उसके अलावा यहां पर यह भी आवश्यक है, जलवायुविक आपदा से कृषि को जो नुकसान होता है उस नुकसान की भरपाई के लिए कृषि से संबंधित बीमा को भी गंभीरता से लिया जाना चाहिए। अब जबकि यूनाइटेड नेशन के क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो कि 2021 में ग्लासगो में होने वाला है, ठीक उससे पहले का जो यह वर्ष है, तो इस वर्ष में भारत के लिए यह जरूरी है कि वह भविष्य के उत्सर्जन पर अपना ध्यान केंद्रित करे, साथ ही साथ ग्रीन इन्वेस्टमेंट से संबंधित एक उचित प्लान का निर्माण करे ताकि भारत ग्लोबल क्लाइमेट फंडिंग के लिए योग्य उम्मीदवार बन सके। तो इस प्रकार हमने इस एडिटोरियल के माध्यम से हाल ही में पेरिस जलवायु समझौते की पांचवीं वर्षगांठ पर जो वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था उस पर हमने चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने आलेख की ओर। ये रहा पहला आलेख जिसका शीर्षक है India needs to rethink its nutrition agenda, और यह जीएस पेपर टू में शामिल विषय गरीबी एवं भुखमरी से संबंधित के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। यह article national family health survey five के पहले फेज के डेटा पर आधारित है। हमें यह पता है कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव के पहले फेज का डेटा जारी किया गया, जिसमें 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में स्वास्थ्य की स्थिति से संबंधित आंकड़ों का जिक्र है। हालांकि पहले फेज के इस डेटा में बड़े राज्यों जैसे कि तमिलनाडु, राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा और मध्य प्रदेश से संबंधित डेटा शामिल नहीं है। इन राज्यों से संबंधित डेटा का प्रदर्शन अगले वर्ष मई महीने में किया जाएगा, तभी वास्तविक रूप से भारत में पोषण की स्थिति का पता चलेगा। अभी जो डेटा जारी किया गया है, अगर उसके आंकड़ों पर हम गौर करें तो स्थिति चिंताजनक है। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से 16 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अत्यधिक कुपोषण की स्थिति में वृद्धि हुई है, अगर इसकी तुलना नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार से की जाए। वहीं अगर हम अंडरवेट की बात करें तो 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से 16 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में अंडरवेट के मामले में बढ़ोतरी हुई है। और एनेमिक स्तर की बात करें या रक्ताल्पता की अगर हम बात करें तो फिर ज्यादातर राज्यों में बच्चों सहित वयस्क महिलाओं में इसके स्तर में वृद्धि हुई है।
जबकि चार ऐसे छोटे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर कि बच्चों में एनेमिक स्तर में कमी आई है। ये राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप, दादर, नागर हवेली और दमन द्वीप और मेघालय। यह आंकड़े यह भी दर्शाते हैं कि वयस्कों में भी कुपोषण में वृद्धि हुई है। वयस्क में कुपोषण स्तर का मानक होता है बॉडी मास इंडेक्स, जिसके अनुसार अगर किसी वयस्क का बॉडी मास इंडेक्स 18.5 केजी पर मीटर स्क्वायर से कम है तो फिर वह वयस्क व्यक्ति कुपोषित है। तो आंकड़े यह दर्शाते हैं कि वयस्क कुपोषण के स्तर में भी कई राज्यों में वृद्धि हुई है। और जो सबसे चिंताजनक बात है वह यह है कि जहां एक तरफ कुपोषण के स्तर में वृद्धि हुई है, वहीं यह भी देखा जा रहा है कि बच्चों और वयस्कों में मोटापे और ओवरवेट की समस्या में भी वृद्धि हुई है, जो इस बात की ओर ध्यान आकर्षित करता है कि भारत में दोनों स्तरों में क्वालिटी और क्वांटिटी, इन दोनों स्तरों पर डाइट में या भोजन जो ग्रहण करते हैं उसमें अपर्याप्तता मौजूद है। बच्चों के स्टंटिंग से संबंधित रिपोर्ट यह बताते हैं कि स्टंटिंग से संबंधित मामलों में भी वृद्धि है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार की तुलना में 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से 13 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में चाइल्ड स्टंटिंग के मामले में वृद्धि हुई है। चाइल्ड स्टंटिंग, जैसा कि हमें पता है कि यह उम्र की तुलना में कम ऊंचाई को दर्शाता है तथा यह स्थायी कुपोषण को भी दर्शाता है। जबकि जो शेष नौ राज्यों हैं उनमें से पांच में चाइल्ड स्टंटिंग के मामलों में सुधार दिखा है, लेकिन यह जो सुधार है यह पांच वर्षों की अवधि में एक प्रतिशत से भी कम सुधार है। जैसे सिक्किम में देखिए परसेंटेज पॉइंट्स कितना है, 7.3 परसेंट, मणिपुर में 5.5 परसेंटेज पॉइंट, बिहार में 5.4 परसेंटेज पॉइंट और असम में 1.1 परसेंटेज पॉइंट। ये ऐसे चार राज्य हैं जहां पर कि चाइल्ड स्टंटिंग के मामलों में सुधार दिख रहा है, लेकिन यह सरकार के लक्ष्य से कम है, जिसमें दो परसेंटेज पॉइंट रिडक्शन प्रत्येक वर्ष करने की बात कही जाती है। अगर हम नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे तीन और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार की हम तुलना करें तो हम यह पाते हैं कि 10 वर्ष की इस अवधि में चाइल्ड स्टंटिंग के मामले में 10 प्रतिशत की गिरावट देखी गई, जो औसतन एक परसेंटेज पॉइंट प्रति वर्ष गिरावट है। जबकि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का डेटा जो 2015-16 से 2019-20 की अवधि पर आधारित है, इसमें हम यह देखते हैं कि चाइल्ड स्टंटिंग के मामले में और उसकी व्यापकता में वृद्धि हुई है और यह अच्छा संकेत नहीं है और यह बताता है कि अब यह आवश्यकता आ पड़ी है कि जो नीति निर्माता है वह गंभीरता से कुपोषण से संबंधित जब नीतियों का निर्माण करते हैं तो उस पर विचार करें, क्योंकि बाल कुपोषण केवल कुपोषण से संबंधित मामला नहीं है, बल्कि यह आर्थिक वृद्धि से संबंधित जो मॉडल अपनाया गया है उस पर भी एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है, क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार स्टंटिंग मानव विकास में यह असमानता का एक सूचक है। पिछले तीन दशकों की अगर हम बात करें तो भारत ने उच्च आर्थिक वृद्धि को देखा है, लेकिन इस उच्च आर्थिक वृद्धि के साथ साथ भारत में असमानता में वृद्धि हुई है। उसके अलावा श्रम बल के अनौपचारिकरण में वृद्धि हुई है, साथ ही साथ रोजगार के अवसरों की अगर हम बात करें तो उसके सृजन में भी कमी आई है। हाँ, यह सच है कि कुछ सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रम सहित अन्य कार्यक्रम जैसे कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, public distribution system, integrated child development scheme और स्कूल मील्स के द्वारा निरपेक्ष गरीबी, जिसका अर्थ है कि गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले जो लोग हैं तो उनकी संख्या में जरूर कमी आई है। उसके साथ ही साथ जो न्यूट्रिएंट्स, जो पोषण सूचक होते हैं उसमें भी सुधार दिखा है। परंतु इसके साथ यह भी बात है कि कई ऐसे प्रयास किए गए हैं जो इस प्रगति के मार्ग में बाधा है और सबसे बड़ी बाधा है फंडिंग की कमी। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि महिला एवं बाल विकास मंत्री के द्वारा संसद में एक प्रश्न के उत्तर देने के क्रम में यह बात कही गई कि पोषण अभियान के तहत जो फंड जारी किया जाता है उसमें 2017-18 से लेकर अब तक कुल फंड का मात्र 32.5% ही उपयोग किया गया है। पिछले वर्ष की अगर हम बात करें तो पिछले वर्ष की क्या स्थिति रही? एक तो आर्थिक वृद्धि की गति धीमी रही, ग्रामीण मजदूरी में ठहराव रहा और उच्च स्तर पर बेरोजगारी की स्थिति मौजूद रही। और यह दिखता भी है कैसे, तो देश में भूख से होने वाली जो मौतें हैं उसमें वृद्धि हुई है। Volunteers of the right to food campaign के अनुसार 2015 से देश में भूखमरी से संबंधित मौतों की संख्या 100 से ज्यादा है, जिसका सत्यापन मीडिया और दूसरे अन्य साक्ष्यों से भी हुआ है। अब पोषण के दृष्टिकोण से ये डेटा निराशाजनक है, परंतु यहां एक और चिंताजनक बात यह है कि ऐसा लगता है कि स्थिति और बदतर हो सकती है, जिसका कारण है महामारी और महामारी के प्रसार को रोकने के लिए लगाया गया लॉकडाउन, क्योंकि इसके कारण आर्थिक तनाव में वृद्धि हुई है। अगर हंगर वॉच सर्वे के डेटा पर हम विश्वास करें जिसके अंतर्गत 11 राज्यों को शामिल किया गया था और इन 11 राज्यों में विभिन्न व्यक्तियों से कई सवाल किए गए थे जो पोषण के स्तर से संबंधित थे। तो कुल जितने व्यक्तियों से सवाल किए गए थे उसमें से दो तिहाई लोगों का यह मानना था कि सितंबर और अक्टूबर के महीने में उन्होंने जो भोजन को ग्रहण किया तो उस भोजन को ग्रहण करने की मात्रा और उसमें जो पोषण का जो स्तर था उसमें कोविड महामारी से पहले की अवधि की तुलना में कमी आई है। और इस प्रकार के आंकड़े इस बात की सूचना देते हैं कि जल्द से जल्द सरकार को पोषण स्तर में सुधार के लिए मजबूत कदम उठा लेने चाहिए। अगर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के दूसरे अन्य डेटा पर हम बात करें, जैसे कि हेल्थ, न्यूट्रिशन और अन्य सामाजिक आर्थिक सूचकों की, तो उसमें सुधार के लक्षण दिखे हैं। कुपोषण को निर्धारित करने वाले महत्वपूर्ण अगर कारकों की बात करें, जैसे कि स्वच्छता तक पहुंच, स्वच्छ क्लीन कुकिंग फ्यूल्स और महिलाओं की स्थिति, इसमें सुधार हुआ है। महिलाओं की स्थिति में सुधार वह दो मामलों में, पहला तो यह कि पत्नियों के विरुद्ध जो हिंसा की जाती है उसमें कमी आई है और दूसरा कि महिलाओं के बैंक अकाउंट तक उनकी पहुंच में वृद्धि हुई है। इन सब के बावजूद यहां यह बात महत्वपूर्ण है कि एक जो सुधार के कदम उठाए गए हैं वह अपने आप में परिपूर्ण नहीं है और जो भी कदम उठाए गए हैं वह भी पूरे तरीके से नहीं उठाए गए हैं। अगर सीधे हस्तक्षेप की बात करें, जैसे कि पोषण के पूरक, जैसे अंडे, फल आदि की व्यवस्था करना, उसके अलावा बच्चों की वृद्धि पर निगरानी रखना और साथ ही साथ इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम और स्कूल मील्स के द्वारा बच्चों के व्यवहार में होने वाले परिवर्तनों पर अगर गौर करने की बात करें तो इसमें और भी सुधार और मजबूती लाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ इसको और संसाधनों से परिपूर्ण करने की भी आवश्यकता है। सार्वभौमिक मातृत्व सेवाएं और बाल देखभाल सेवा की अगर हम बात करें, जो कि व्यापक स्तर पर स्तनपान को बढ़ावा देता है, नवजात शिशुओं सहित बच्चों के पोषणयुक्त भोजन की व्यवस्था करता है और महिलाओं को रोजगार भी प्रदान करता है, जो कि लंबे समय से एक एजेंडा बना हुआ है, लेकिन अभी भी इस क्षेत्र में व्यापक रूप से कार्य नहीं किए गए हैं या उसमें प्रगति नहीं हुई है। तो, तो आवश्यकता इस बात की है कि कृषि और पोषण को एक दूसरे से जोड़ा जाए। केवल यह नहीं देखा जाए कि किस प्रकार के भोजन का उत्पादन हो रहा है, बल्कि यह भी देखा जाए कि उत्पादित भोजन की पर्याप्तता कितनी है। उसके अलावा यहां यह भी महत्वपूर्ण है कि कृषि में विभिन्न प्रकार के आजीविकाओं का भी सृजन किया जाए। कुल मिलाकर यहां पर यह संदेश दिया जा रहा है कि कुपोषण से संबंधित आधारभूत निर्धारक जैसे कि गृहस्थों की खाद्य सुरक्षा, आधारभूत स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच, और लैंगिक साम्यता को लंबे समय तक उससे मुंह फेर कर नहीं रहा जा सकता है। अब यह आवश्यकता आ पड़ी है कि रोजगार केंद्रित वृद्धि से संबंधित रणनीति, जिसमें कि शिक्षा, स्वास्थ्य और खाद्य और सामाजिक सुरक्षा जैसे आधारभूत सुविधाएं शामिल रहती हैं, उसको लागू किया जाए। आशा है कि यह जो आंकड़े नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 से संबंधित जारी किए गए हैं, तो सरकार इस पर ध्यान देगी और भविष्य में पोषण के स्तर में सुधार हो, इसके लिए व्यापक रणनीति का निर्माण करेगी। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे आलेख की ओर, जिसका शीर्षक है tax policy in trying times. यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय सरकारी बजट के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। 2020 में जो सर्वाधिक लोकप्रिय शब्द रहा, हालांकि यह लोकप्रिय घटना पर आधारित नहीं था, वह था लॉकडाउन। और इस लॉकडाउन को कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ल्ड ऑफ the year घोषित किया, जो 2020 में वैश्विक स्तर पर पेंडेमिक के कारण विश्व को दर्द झेलना पड़ा, उसकी एक अभिव्यक्ति है। और पेंडेमिक के कारण या महामारी के कारण जो लॉकडाउन लगाया गया, उसी लॉकडाउन का परिणाम यह रहा कि वित्तीय वर्ष 2020-21 की लगातार दो तिमाहियों में भारत के जीडीपी में संकुचन देखा गया, या यूं कहें कि नकारात्मक वृद्धि देखी गई। परंतु इसी महामारी के दौरान कईयों को आर्थिक लाभ की प्राप्ति भी हुई। जैसे भारत के सुपर रिच और ज्यादा सुपर रिच हो गए, जो कि इसी वर्ष के पहली छमाही के आंकड़ों के द्वारा दिखता है। आंकड़े यह बताते हैं कि इनकी निवल संपत्ति में 3 गुनी की वृद्धि हुई और जनवरी से जून के बीच में 85 नए भारतीय सुपर रिच बने, जिनकी व्यक्तिगत स्तर पर निवल संपत्ति है 50 मिलियन डॉलर से ज्यादा। और यह तब हुआ जबकि भारतीय अर्थव्यवस्था गोते लगाने को तैयार थी। वहीं स्टॉक एक्सचेंज की डील में भी कईयों को लाभ हुआ। और यह हैरान करने वाली बात है कि जब भारतीय अर्थव्यवस्था में संकुचन हो रहा था, वहीं कुछ कंपनियों के स्टॉक्स के मूल्य में भारी उछाल देखा गया। तीसरे, अगर हम लाभ प्राप्ति करने वालों की बात करें तो वे ऐसे कॉरपोरेट हाउस हैं जो internet service provider, laptop makers हैं। उसके अलावा मेडिकल रिसर्च में शामिल साइंटिस्ट को भी काफी लाभ हुआ। और चौथे लाभ प्राप्त करने वाले वर्ग की अगर हम बात करें तो इसके अंतर्गत मास्क और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के विनिर्माता है। महामारी की इस अवधि में ज्यादातर देशों को उच्च बेरोजगारी की दर और उच्च गरीबी के स्तर का सामना करना पड़ा। इसके अलावा प्रवासी संकट ने इस बात को उद्घाटित कर दिया कि हजारों ऐसे व्यक्ति समाज में मौजूद हैं कि अगर उनको एक दिन का भी रोजगार ना मिले तो फिर उनके पास दो जून का खाना भी नसीब ना हो। हालांकि सरकार ने इसमें हस्तक्षेप किया, क्योंकि ऐसी बात कही जाती है कि इस प्रकार की अवधि में सरकारी हस्तक्षेप आवश्यक है ताकि गिरते हुए जीडीपी को रोका जा सके और, और नए रोजगार का सृजन हो। तो भारत की सरकार के द्वारा भी राजकोषीय हस्तक्षेप किया गया, लेकिन उसमें मॉनेटरी पॉलिसी से संबंधित हस्तक्षेप ज्यादा था, जिसमें लोगों को सस्ते दर पर ऋण मिले और बाजार में तरलता का प्रवाह बना रहे, यह मुख्य रूप से शामिल था। भारत सरकार के द्वारा जो राजकोषीय समर्थन दिया गया वह कुल जीडीपी का महज दो प्रतिशत है और अगर इसकी तुलना दूसरे देशों से करें तो यह काफी कम नजर आता है, क्योंकि जापान का राजकोषीय समर्थन है उसकी जीडीपी का इक्कीस प्रतिशत, ब्राजील का जीडीपी का दस प्रतिशत और चीन का जीडीपी का सात प्रतिशत। इन सब के बीच इस आर्टिकल में मुख्य रूप से बात की गई है मल्टीनेशनल्स कंपनी को होने वाले उसके प्रॉफिट पर, क्योंकि इस पेंडेमिक की अवधि में सबसे ज्यादा जो लाभ प्राप्त हुआ है वह हुआ है मल्टीनेशनल्स कंपनी को, और खासकर वैसे मल्टीनेशनल्स कंपनी को जिन्होंने अपनी वस्तुओं की बिक्री और सेवाएं ऑनलाइन या डिजिटल माध्यम से दी है, क्योंकि कोविड के दौरान वस्तुओं और सेवाओं की ज्यादा से ज्यादा बिक्री इसी डिजिटल माध्यम से हुई है। लेकिन कर प्रशासकों के लिए इन कंपनियों से कर वसूलना इतना आसान नहीं है। भले ही भारत में इक्विलाइजेशन लेवी अस्तित्व में आ चुका है। अगर हम इक्विलाइजेशन लेवी की बात करें तो भारत में इसे दो हज़ार सोलह ईस्वी में लाया गया और इसका उद्देश्य है विदेशी ई कॉमर्स कंपनी के भारत से होने वाली आय पर कर लगाना। तो दो हज़ार सोलह ईस्वी में जिस इक्विलाइजेशन लेवी को लाया गया वह फाइनेंस एक्ट दो हज़ार में संशोधन के द्वारा लाया गया और फाइनेंस एक्ट दो हज़ार में संशोधन के द्वारा गैर निवासी ई कॉमर्स ऑपरेटर को भारत के कर न्यायाधिकरण में शामिल कर लिया गया। हमें यह पता है कि अगर वस्तु और सेवाओं की ऑनलाइन बिक्री की जाती है तो उस पर दो प्रतिशत कर लगता है, परंतु इसे लागू करने के लिए इसमें अभी और स्पष्टता की आवश्यकता है। भारत में मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन पर कर निर्धारण की प्रक्रिया एक लंबी समस्या रही है।
नेक्सस रूल और रेजिडेंट रूल ये दोनों भारतीय कर प्रशासकों को बहुत परेशान करते हैं। अगर नेक्सस रूल की बात करूं तो इसका अर्थ है कर न्यायाधिकरण और वह व्यक्ति जिस पर कर न्यायाधिकरण कर लगाना चाहता है के बीच निकटता का होना। और अगर हम रेजिडेंस रूल की बात करें तो यहां पर केवल इतना जानें कि रेजिडेंट्स रूल के अंतर्गत रेजिडेंट आते हैं और कर की प्रक्रिया के अंतर्गत रेजिडेंट वह है जो एक टैक्स ईयर में 60 या उससे ज्यादा दिन भारत में रहता है। तो आर्टिकल में यह बात कही जा रही है कि अगर मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन पर टैक्स लगाने में इतनी दिक्कत है तो फिर क्यों ना डिजिटल टैक्सेशन में यूएन मॉडल कन्वेंशन के अनुसार संशोधन किया जाना चाहिए और भारत को Organisation of Economic Cooperation and Development के जैसे ही अपने यहां पर कानून का निर्माण करना चाहिए, क्योंकि कनाडा की सरकार अपने राजस्व में वृद्धि के लिए फॉरेन टेक्नोलॉजी कंपनियों पर नए टैक्स को लगाने वाली है। और ये जो फॉरेन टेक्नोलॉजी कंपनियां होती है या ग्लोबल वेब कंपनियां होती है, ये टैक्स अवॉइड करने के लिए, मतलब कि सरकार को टैक्स ना देना पड़े, इसके लिए कई हथकंडे अपनाती है। अगर इनडायरेक्ट टैक्स की हम बात करें तो इनडायरेक्ट टैक्स में सरकार इस बात के लिए प्रयत्नशील है कि कोई भी कंपनी कर संबंधी नियमों का उल्लंघन ना करे और अगर टैक्स संरचनाओं में बदलाव किया जाता है तो फिर उसका सीधा लाभ आम लोगों को मिले। और यही कारण है कि जब जीएसटी को लागू किया गया और समय-समय पर जीएसटी से संबंधित कर की संरचना में बदलाव किया गया, यहां पर कर की संरचनाओं में बदलाव का मतलब है कि अगर किसी वस्तु को 18% कर के दायरे से हटाकर उसे 12% के कर के दायरे में लाया गया और इसका लाभ उपभोक्ता को मिले, तो इसके लिए जीएसटी के अंतर्गत ही एंटी प्रॉफिटरिंग रूल्स के नियम का निर्धारण किया गया और सरकार इसे सख्ती से लागू भी कर रही है। तो अब आवश्यकता इस बात की है कि डायरेक्ट टैक्स से संबंधित कानूनों में भी सुधार हो। हालांकि इस कानून में सुधार के लिए वित्त मंत्रालय के द्वारा हाल ही में एक नई योजना की घोषणा की गई, जिसके अंतर्गत डायरेक्ट टैक्स से संबंधित जांच के लिए फेसलेस व्यवस्था को लाया गया। इसके अंतर्गत यह व्यवस्था है कि कर अधिकारियों को यह नहीं पता है कि वह किस आयकर दाताओं के अकाउंट की जांच करने वाले हैं, और अगर किसी आयकर दाता द्वारा शिकायत दर्ज की जाती है तो कर अधिकारियों को यह पता नहीं चलता कि शिकायत किस आयकर दाता द्वारा दर्ज की गई है। लेकिन इसके साथ ही साथ आवश्यकता इस बात की भी है कि कर से संबंधित जो विवाद है उसके निपटारे के लिए एक बेहतर मैकेनिज्म का भी विकास हो। यह बात इसलिए कही जा रही है कि जब रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स संबंधित भारत सरकार एवं वोडाफोन के विवाद इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में पहुंचा तो कोर्ट का यह कहना था कि भारत सरकार का यह रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स से संबंधित कानून फेयरनेस प्रिंसिपल के विपरीत है।
इसलिए यह आवश्यक है कि एक ऐसी प्रणाली बनाई जाए जो कर विवाद की स्थिति में समाधान के लिए टैक्स पेइंग कंपनी और central board of direct tax में बातचीत, मध्यस्थता पर जोर दे। भारत में जो आयकर से संबंधित कानून है उसका निर्माण 1961 ईस्वी में किया गया था और समय-समय पर इसमें संशोधन भी किए गए थे। भारत सरकार ने इनकम टैक्स एक्ट को फिर से लिखने के लिए अखिलेश रंजन टास्क फोर्स का गठन किया था। इस टास्क फोर्स ने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है, हालांकि अभी तक इसे सार्वजनिक नहीं किया गया है। भारत में प्रचलित आयकर से संबंधित कानून अब समय के साथ पुराने हो चुके हैं, इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि अंतर्राष्ट्रीय कर कानून से साम्यता बनाने के लिए भारतीय आयकर कानून में नवीनता को शामिल किया जाए। अगर अखिलेश रंजन टास्क फोर्स से संबंधित रिपोर्ट को सार्वजनिक कर दिया जाता तो फिर उस पर विचार विमर्श करने का अच्छा खासा समय मिल जाता। अब बजट सेशन के दौरान टास्क फोर्स की रिपोर्ट को लागू करने का काफी कम समय बचा है, परंतु जितनी जल्दी इस रिपोर्ट को सार्वजनिक कर दिया जाएगा उतना ही बेहतर होगा भारत में कर संरचना के सुधार के लिए। तो इस प्रकार अपने संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हमने एक संपादकीय और दो आलेख पर चर्चा की। आज का प्रश्न प्रश्न है कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे के आलोक में भारत में कुपोषण की गंभीरता को उजागर करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.